नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी और बीजेपी के गठबंधन के बाद कई सीटें ऐसी है जहां अब कांग्रेस के लिए मुश्किल पैदा हो सकती है। जी हां, खासकर जोधपुर लोकसभा सीट, क्योंकि खबर आ रही है कि जोधपुर में गजेंद्र सिंह शेखावत के लिए बेनीवाल खुद प्रचार कर सकते हैं। बेनीवाल जाट वोटरों को बीजेपी की तरफ खींचने की पूरी कोशिश करेंगे। वैसे भी खबरें आती रहती है कि गहलोत जाट विरोधी है। अगर जोधपुर में जाट वोटर बीजेपी के साथ आते हैं तो VaibhavGehlot के लिए यहां से निकलना काफ़ी मुश्किल हो सकता है। आपको बता दें, जोधपुर में जातीय समीकरण शुरू से ही हावी रहा है। आने वाले दिनों में पता चल जाएगा कि राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी और बीजेपी का गठबंधन VaibhavGehlot के लिए खतरे की घंटी साबित होता है या नहीं। वैसे कांग्रेस भी वैभव को जिताने की पूरी कोशिश करेगी, यानी कि जी जान लगा सकती है कांग्रेस यहाँ से, क्योंकि अगर वैभव को शुरुआत में झटका लग जाता है तो आगे की राजनीति काफ़ी मुश्किल हो जाएगी, काफ़ी मुश्किलें पैदा हो सकती है आगे की राजनीति करने के लिए VaibhavGehlot के लिए। सूत्रों की माने तो hanuman beniwal Jodhpur में एनडीए के लिए चुनाव प्रचार कर सकते हैं। अगर एनडीए के लिए यहाँ से hanuman beniwal प्रचार करते हैं तो गजेंद्र सिंह शेखावत को काफ़ी फायदा मिलने की संभावना है। राजस्थान की तमाम न्यूज़ सबसे पहले पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।